Haryana की 90 सदस्यीय विधानसभा के चुनाव भी महाराष्ट्र इलेक्शन के साथ अक्टूबर माह में कराए जा सकते हैं। सनद रहे कि Haryana विधानसभा का कार्यकाल 3 नवंबर 2024 को समाप्त हो रहा है। लोकसभा चुनाव के नतीजों से Haryana में कांग्रेस के हौसले बम बम हैं। कांग्रेस द्वारा कराए गए हालिया चुनावी सर्वेक्षणों के नतीजे इस बात की चुगली खाते हैं कि अगर आज की तारीख में Haryana के विधानसभा चुनाव हो गए तो कांग्रेस पार्टी यहां अकेले अपने दम पर 55 से 60 सीटें हासिल कर सकती है। कांग्रेस अपने सर्वे में इतनी बड़ी जीत का दावा महज इसलिए कर रही है कि उसके सर्वे में खुलासा हुआ है कि राज्य के जाट, दलित और मुस्लिम वोट उसके पक्ष में गोलबंद हुए हैं। वहीं राज्य में भाजपा हटाओ वोटरों की भी बड़ी तादाद है जो जाति संप्रदाय से बाहर निकलकर भाजपा को हराने वाले प्रत्याशियों के पक्ष में मतदान कर सकते हैं। Haryana में कांग्रेस बहुत पहले से कई गुटों में बटी नजर आती है। हाल के दिनों तक इसे एसआरके यानी सैलजा, रणदीप सुरजेवाला और किरण चौधरी के गुटों में बटी कांग्रेस के तौर पर जाना जाता था। पर बीते दिनों किरण चौधरी ने अपनी बेटी श्रुति के साथ कांग्रेस का साथ छोड़कर भगवा दामन थाम लिया है। कांग्रेस का अपना आकलन है कि किरण के जाने से उसे भिवानी महेंद्रगढ़ की कुछ सीटों पर नुकसान उठाना पड़ सकता है। खासकर तोशाम सीट पर इसका असर देखने को मिल सकता है। कांग्रेस में व्याप्त गुटबाजी पर लगाम लगाने के लिए इस बार सोनिया और राहुल दोनों व्यक्तिगत तौर पर सक्रिय हैं। समझा जाता है कि सोनिया ने सैलजा को तलब कर उन्हें समझाया है। वहीं राहुल और प्रियंका इस दफे Haryana चुनाव में भूपेंद्र सिंह हुड्डा को फ्री हैंड देने की पहले ही पहल कर चुके हैं।
हमारे वीडियोस को देखने के बाद लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।